हाई फ्रेंज विल्कम टू माई चैनल माई बागवानी फ्रेंज बहुत दिनों बाद फिर से आप लोग के सामने नई वीडियो लेके आ गई यह रही मेरा बैकियर्ट गार्डन यह देखे यह पूरा खाली जग़ा है लेकिन इतने जग़े में मैं अभी तक थोड़ा थोड़ा करके लगा रही हूं पौधे यह देखे यह विंटर का फ्लावर है विंटर सेसन जैसे जैसे आ रहा है उसका फ्लावर भी आ रहा है यह है केतो की फ्लावर और इधर है मेरा पैंगन और यह रहाँ चीली के पौधे और यह है बॉटल गड़ के पौधे फिलल इस रिलेटेड ही वीडियो है बॉटल गड़ रिलेटेड और यह देखिए मेरा सीम की फली इसमें फ्लावर आना भी अभी शुरू हो गई है थुड़ी दिन बाद इसमें भी फ्लावर आ जाएगा इधर है सीम की फली और उस तरफ है बिटर गड़ करेला यह देखिए और यह रहा बॉटल गड़ लॉकी और यह रहा मेरा लॉकी फ्रेंड्स देखिए इसका साइज कितना बड़ा है यह बहुत बड़ा बना और इधर एक छोड़ टूसा अभी रेडी हो रहा है और भी चार लॉकी हम लोग अल्रेडी तोड़के खा चुके हैं वीडियो ना देने के कारण आप लोगों को दिखा नहीं सके तो आज लॉकी के हर्वेस्टिंग दिखाएंगे आशा करती हूं आप लोगों को पसंद आएगा यह देखिए यह लॉकी लगभग मुझे तो लगता है एक हाथ से करना मुश्किल है यह देखिए फ्रेंज मेरा बिटीपा कर रही है इतना बड़ा इतना बड़ा उसके हाथों में भी नहीं आ रही है तो कुछ देखिए फ्रेंज यह लॉकी आज का हर्वेस्टिंग यह इतना बड़ा होगा यह देखिए बहुत ही बड़ा के अपने बगिया से अपने बागवानी से कुछ उगा के खाने का मजा ही कुछ और होता है अब लोग भी अपने घर में लोकी करेला यह सब उगा के उसका आनंद लीजिए यह देखिए यह रही हीवीस्कास का पौधा इधर है बनाना यह है मौसम भी और इधर भी कुछ बॉटल गार्ड गेंदा क्रिसंत माम सब कुछ ही थोड़ा थर्वा करके मैंने लगाया यह रहा नारियल का पेड उधर भी एक नारियल है और यह है सजन और यह रहा अड़हर कलाई जिसको हम मटर कहते हैं मटर का पेड तो यह रही मेरे बैकियट गार्डेन का कुछ ज़ल किया आशा करती हूँ आप लोगों को पसंद आएगा और अभी से रेगुलर बेसिस पे आप लोगों को लिए नए नए वीडियो हम लाएंगे अगर आप लोगों को पसंद आया तो प्लीज लाइक, शेयर और कॉमेंट जरूर किजिएगा तैंक यू फर सपोर्टिंग माई बागवानी तैंक यू